तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। असल में ये किस्सा नहीं है, एक नए अध्याय की शुरुआत करने जा रहे हैं। बहुत हो गया मुंबई के अंडरवर्ल्ड के छोटे से लेकर बड़े लोगों तक के किस्से सुनाने की बात। अब मैं एक नया एक्सपेरिमेंट करने जा रहा हूँ और उसका कारण ये है, आप ध्यान से सुनिए आज का एपिसोड, क्योंकि जो आज सीरीज हम शुरू करने जा रहे हैं वो अंडरवर्ल्ड के इतिहास में अपने किस्म की एक अलग सीरीज होगी। मुझे बहुत सालों से बहुत से लोग, पब्लिशर, किताबें छापने वाले, अखबारों के एडिटर, टेलीविज़न के एडिटर्स और मेरे यार दोस्त कह रहे थे कि आप ऐसे अकेले वाहिद शख्स हो जिन्होंने अंडरवर्ल्ड को बहुत करीब से देखा। जो लोग अंडरवर्ल्ड के बारे में सुनी सुनाई बातें करते हैं वो मिर्च मसाला लगा के मार्केटिंग कर रहे हैं। दोस्तों, मैं कोई व्यापारी किस्म का आदमी नहीं हूँ, मुझे मार्केटिंग नहीं आती, मैं मिर्च मसाला नहीं लगाता। मैं जो लोग जो बेचते हैं, बेचने का धंधा करते हैं, उसमें मिलावट भी करते हैं, कम भी तोलते हैं, इसलिए उनको प्रॉफिट ज़्यादा होता। मैं तो गुरु नानक का चेला हूँ, तेरह तेरह की बात करता हूँ, जो कुछ है सब उसका है, उसमें मिलावट नहीं होनी चाहिए, उसको कम नहीं तोलना चाहिए। हरी दाल को रंग करके काली दाल बना के बेचना मेरा काम नहीं है। तो मैं सुन रहा था पिछले दिनों में, शम्स ताहिर खान उनका नाम है शायद, एक बड़ी टेलीविज़न चैनल में प्रोग्राम करते हैं क्राइम का, बहुत बड़ी टीम है उनके पास जो पूरी रिसर्च करती है दुनिया भर के क्रिमिनल्स की और क्राइम की। एक अच्छा खासा रिसर्च पेपर लिख के, स्क्रिप्ट लिख के उनके सामने रख देते हैं और वो बोल देते हैं। लेकिन एक बात उन्होंने बहुत सच्ची कही, मैं उनका एक पॉडकास्ट देख रहा था, उसके लिए मैं शम्स को मुबारकबाद दूंगा। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि हमारे दौर में जब हमने पत्रकारिता शुरू की थी, मतलब समझने, तो हर पत्रकार की, क्राइम रिपोर्टर की एक इच्छा होती थी, एक सपना होता था कि दाऊद इब्राहिम की इंटरव्यू की जाए, दाऊद इब्राहिम को मिला जाए, लेकिन बहुत मुश्किल काम था। और वो माने अपनी उस इंटरव्यू में कि मैं नहीं मिल सका, मेरी बातचीत नहीं हो सकी, लेकिन फिर भी सैकड़ों एपिसोड उन्होंने दाऊद और दाऊद के गैंग के ऊपर बना दिए। ये उनकी करामात है। इसी तरह एक और शख्स हैं, बहुत लेट क्राइम रिपोर्टिंग में आए, हुसैन जैदी। मैं नाम लेके बोलता हूँ आज, मुझे किसी की शर्म नहीं है, ना डर है किसी का। वो पत्रकारिता में तब आए जब दाऊद इब्राहिम हिंदुस्तान से बाहर अच्छी तरह सेटल्ड हो चुका था, लेकिन ऐसे ऐसे लोगों को सामने बैठा के इंटरव्यू किया जिनको ना तो किसी के मरने का पता, कब मरा, कब पैदा हुआ, कब जिंदा हुआ, मरा कि नहीं मरा, कौन से साल में क्या हुआ नहीं हुआ, उन लोगों से इंटरव्यूज करके दाऊद के नाम का फ़ायदा खूब उठाया। आपको याद होगा एक वो बुज़ुर्ग आदमी जो बैठे थे, दाऊद का खास आदमी जिनको बोला गया था, उनको पूछा कि आप दाऊद को कितनी बार मिले? बोलता कभी नहीं मिला, खुद ही बोल रहा है इंटरव्यू में, लेकिन दाऊद का खास आदमी बना के पेश कर दिया। लेकिन सबसे हुसैन जैदी ने भी कहा कि उसका ज़िंदगी का सपना था दाऊद इब्राहिम से बात करनी, उन्होंने एक बार कर भी लिया, लेकिन आमने सामने बैठ के कभी देखा नहीं, मिले नहीं, किसी शख्स की आवाज़ आम लहजे में नहीं सुनी, उसका कैरेक्टर, उसका उठना बैठना चलना फिरना बात करने का तरीका लहजा, वो कुछ नहीं देखा। जो किसी से सुना उसको बहुत मिर्च मसाला लगा के, लेकिन हुसैन जैदी की तारीफ करनी पड़ेगी कि वो मानता है कि ये अंडरवर्ल्ड का इतिहास नहीं है, ये तो फिक्शन है, अंडरवर्ल्ड की फिक्शन।
खैर, उनकी मर्ज़ी, उनकी अपना दायरा है, कुछ मजबूरियाँ हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं, लेकिन बढ़िया काम कर रहा है। Is a good writer, मुझे कहने में कोई शर्म नहीं। फिक्शन राइटर जिस किस्म के होते हैं, नावल कहानियाँ लिखने वाले, उस किस्म का अच्छा राइटर है। एक और मेरी मित्र हैं पुरानी, शीला भट्ट। आपसे बहुत लोगों ने मुझे उसके वो पॉडकास्ट भेजा कि सर इसको सुनिए, देखिए दाऊद के बारे में क्या कह रही है। मैं तो उसको उसके बचपन से जानता हूँ। शीला के पति, हस्बैंड उसके कांति भट्ट, बहुत बड़े क्राइम रिपोर्टर थे गुजरात से। अपना मैगजीन भी चलाया उन्होंने, चित्रलेखा के एडिटर रहे बहुत साल। उसके बाद अभियान मैगजीन चलाया और उस अभियान मैगजीन के लिए शीला भट्ट ने मेरी भी इंटरव्यू की थी। बहुत लंबी चौड़ी इंटरव्यू थी और बहुत पढ़ी गई थी उस ज़माने में, बहुत चर्चा हुआ था उसका। तो शीला भट्ट ने दाऊद की इंटरव्यू भी की और मेरी भी की थी। मुकाबला दोनों का कोई नहीं है हमारा, बट इसको काम करने का शौक था शीला भट्ट को, और उसने बड़ी ईमानदारी से उसमें बातें की है कि उस ज़माने में हर क्राइम रिपोर्टर का सपना हुआ करता था दाऊद इब्राहिम की इंटरव्यू करना। और ये लोग सब वो लोग हैं जो दाऊद को एक बार मिले, दो चार पांच बार कहीं बात की होगी फ़ोन पे। अब कहने को जो मर्जी कहते रहो, लेकिन जो किया उसमें कोई बुरी बात नहीं है। मैं उनको कोई, उनकी बात सही है कि हर क्राइम रिपोर्टर का सपना हुआ करता था दाऊद के सामने बैठ के उससे बात करना। तो आप लोग हमेशा मुझे बोलते रहते थे कि आप दाऊद की बात क्यों नहीं करते। दोस्तों, ये तीन नाम मैंने इसलिए लिए हैं कि पिछले तीन चार महीने में इन तीनों का बहुत जिक्र हुआ है। और फिर मैंने सोचा कि मेरे भी चाहने वाले हैं जो चाहते हैं कि दाऊद की बात हो।
और हम करेंगे। अब मैंने फैसला किया है कि आने वाले दिनों में पहली फरवरी से, आज से कुछ दिनों के बाद, हम एक सीरीज शुरू करेंगे जिसका कुछ सीधा साधा सा बात ऐसी हो सकती है कि द दाऊद I know, वो दाऊद जिसको मैं जानता हूँ। दर्जनों बार मुलाकात हुई, सैकड़ों बार फोन पे बात हुई, साथ में घूमना फिरना हुआ, साथ में बैठ के खाना खाया, चाय पी, बहुत लंबी लंबी मुलाकातें हुई, लेकिन मैंने कभी इंटरव्यू नहीं किया। मैं कभी किसी भी अंडरवर्ल्ड फिगर की इंटरव्यू नहीं करता, ये मेरा असूल है। लेकिन उनके साथ जो बातें हुई हैं वो तो मैं बयां कर सकता हूँ। इंटरव्यू का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि आपके सामने जो शख्स बैठा है उसको आप अनईजी सवाल नहीं पूछ सकते, और वो शख्स कभी भी जब उसको पता है कि उसकी हर बात रिकॉर्ड हो रही है और वो कोट की जाएगी तो वही बातें कहेगा जो उसके हक में जाती हैं। तो इसलिए पूरी इंटरव्यू बेमाना हो जाती है। जो हकीकत आप उस शख्स से भले कोई भी हो, जो उससे जाननी चाहते हो, कभी नहीं बताएगा। लेकिन over the years, over time, जब आप दर्जनों बार किसी आदमी को मिलते हो तो आपको अपने आप एक एक करके सब बातें मालूम पड़ती रहती हैं। कोई बात कहीं हंस खेल के पूछ ली, कोई बात हल्के से लाइट मूड में बात कर ली। इस किस्म के सैकड़ों एक्सपीरियंसेस मेरे पास हैं, अकेले दाऊद इब्राहिम के नहीं, छोटा राजन के भी हैं, वरदा राजन मुदलियार के भी हैं, करीम लाला के भी हैं, हाजी मस्तान के भी हैं, और कौन है अंडरवर्ल्ड। ये सब एक्सपीरियंसेस मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगा। आने वाले दो तीन दिन मैं फैमिली फंक्शंस में बिज़ी रहूँगा। उसके बाद मैं तीन चार दिन के लिए चंडीगढ़ से बाहर जाके कहीं एकांत में सुबह से शाम तक सिर्फ ये पूरी का पूरी इंटरव्यूज रिकॉर्ड करूँगा। इंटरव्यू नहीं तो मैंने उनके बारे में जो कहना है वो सब रिकॉर्ड करूँगा और एक सीरीज़ आपके सामने लेके आऊँगा।
अब उम्र भी हो रही है, यादाश्त भी आहिस्ता आहिस्ता कम होगी। इसके पहले मैं भूलना शुरू कर दूं तो जितना कुछ याद है वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो मैं इसमें कोई सफाई नहीं देना चाहता, जैसे शीला भट्ट दे रही थी कि मेरी ये सब जो मुलाकात हुई वो 93 के पहले की हुई, उसके पहले इसके बाद की, इनका कोई माना नहीं। When you know a person you know him. उसकी अच्छी बुरी बातें जो भी हैं वो सब अब शेयर करेंगे। और जो लोग मुझे कहते थे आप किताब क्यों नहीं लिखते, अब लिखेंगे, लेकिन पहले वो कहानियाँ आपको सुनाऊंगा, उसके बाद किताब छपेगी। वो लोग जो सपना लेके बैठ के सपना पूरा नहीं हुआ दाऊद को मिलने का, मैं उनके साथ उनके सपनों की हकीकत उनके सामने पेश करूंगा। शायद मेरी बातें सुन के उनको ऐसे लगे कि हमने भी दाऊद को मिल लिया। दाऊद के बाद दूसरे लोगों की बात भी करेंगे। एक शख्स के पीछे बहुत कुछ होता है। एक पर्सनैलिटी के कई पक्ष होते हैं, गुड बैड वर्स, अच्छे वेरी गुड, इस किस्म के बहुत कुछ होता है। तो एक एक करके उन सब बातों का जिक्र करेंगे। आज का दिन मैं आपसे सिर्फ ये गुजारिश कर रहा हूँ, आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर देना, हम देखेंगे कि कितने लोग Dawood Ibrahim की सीरीज़ सुनना चाहते हैं। अगर आपका रिस्पांस बराबर नहीं होगा तो ये सीरीज़ शुरू नहीं करें, मैं किताब लिख दूंगा। अगर आपको चाहिए कि ये सीरीज़ बननी चाहिए तो अपना रिस्पांस ज़रूर दीजिए, हुंगारा दीजिए। मुझे लगता है कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज़ होगी। मुझे हंसी आती है जब लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन किसी को कुछ फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं होता।
और इसमें कुछ कैरेक्टर और भी आएंगे जिनकी बदौलत मुझे ये सब कुछ हासिल करने का मौका मिला। कहानी शुरू होगी तो मेरे एक परम मित्र से होगी, जिसकी वजह से मेरी मुलाकात Dawood Ibrahim से हुई पहली बार। थोड़ा बहुत आपने सुना होगा मेरे एपिसोड में, लेकिन उसके अलावा भी बहुत कुछ है जो आज तक कहा नहीं गया। और अब वो वक्त आ गया है कि वो सब कहने की ज़रूरत है, ताकि जो अंडरवर्ल्ड के बारे में जो एक बहुत बड़ा एक हवा बना के, एक बहुत बड़ा चढ़ा के बातें की जा रही हैं, वो हकीकत नहीं है। सो दोस्तों, हमें इंतज़ार रहेगी आपके रिस्पांस की, आपके हुंगारे की और आपकी सलाह की। कैसे चाहते हैं आप, क्योंकि मैं जो कर रहा हूँ वो अल्टीमेटली आप तक पहुँचना है। मेरे पास तो कहानियाँ हैं, मैं अकेला बैठ के भी एंजॉय करता रहता हूँ, लेकिन आप क्या सोचते हैं इसके बारे में? अगर इन लोगों को, इतने सारे जर्नलिस्ट को, मैं जब प्रेस क्लब में बैठता था आज से 20 साल 25 साल पहले, हर पत्रकार कहता था कि you are lucky to have met all the peoples. अब इतने अंडरवर्ल्ड के लोगों से मिल के और उसके बाद भी आन बान शान इज्जत से सरवाइव करना, ये कोई छोटी अचीवमेंट नहीं है। मैं अपनी पीठ नहीं थपथपा रहा, लेकिन इस बात पे जोर दे रहा हूँ कि अगर आप में ईमानदारी है, आप में शिद्दत है, आपके कुछ असूल हैं, तो आप सब कुछ के बीच रहकर भी अलग रह सकते हो। मेरी ज़िंदगी भी ऐसी ज़िंदगी है। वो आपको सब झलकियाँ झांकियाँ नज़र आएंगी। अभी बीच बीच में कहीं को और बड़ी कोई अंडरवर्ल्ड को लेके हरकत होगी, उसका किस्सा आपको सेपरेट सुना दिया करेंगे। लेकिन पहली तारीख से आपकी रिस्पॉन्स देखते हुए ये नई सीरीज़ वो दाऊद जिसे मैं जानता हूँ वो शुरू करेंगे। The Dawood I know. अंग्रेज़ी में मैं किताब लिख रहा हूँ, जो लिख रहा हूँ उसको हिंदी में आपको सुनाता रहूँगा। स्वाद का दिन मेरी यही आपसे विनती है कि अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।